दोस्तों, क्या हुआ जब ट्रेन एक्सीडेंट से 10 दिन के बच्चे की जान बचाने खुद दौड़ी चली आई स्वयं नाग देवता। जो हुआ उसे देख लोगों के होश उड़ गए। दोस्तों, कहते हैं महादेव का हाथ भी लग जाए तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ठीक ऐसा ही एक वाक्य यहाँ बिहार के राजकीय रेलवे स्टेशन पर देखने को मिला, जहाँ मात्र 10 दिन की बच्ची की जान बचाने स्वयं नाग देवता चले आए। दरअसल दोस्तों, शाम के करीब 8 बजे एक महिला 10 दिन की बच्चे को रेल की पटरी पर फेंक दिया। ऐसा कर वहां से चली गई, लेकिन रेलवे स्टेशन पर मौजूद लोगों ने उस महिला पर गौर नहीं दिया। जब स्टेशन पर ट्रेन के आने का समय आ गया था तो अचानक पटरी के पास नाग आकर कुंडली मारकर बैठ गया, मानो जैसे नाग देवता शिवलिंग पर बैठ गए हों। तभी वहां मौजूद कुछ लोगों की नज़र उस सांप पर पड़ी तो सबके होश उड़ गए। उन्होंने कुछ समझ नहीं आ रहा था। उन्होंने लकड़ी की सहायता से उन्होंने उसके हटाने की कोशिश की, लेकिन वहाँ सांप वहाँ से नहीं हटा। कुछ लोगों ने तुरंत रेलवे अधिकारी को सूचना दी। अब ट्रेन के आने में कुछ समय बचा था और रेलवे अधिकारी भी इस बात से अनजान थे कि सांप के पास एक बच्ची भी है। दोस्तों, तभी वहाँ एक महादेव का भक्त आया और उस सांप को देखते ही समझ गया था कि वह कोई साधारण सांप नहीं है, बल्कि ये तो स्वयं नाग देवता हैं। दोस्तों, वह शिव भक्त उस नाग के पास जाता है और प्रणाम करता है और श्रद्धा से जय नाग देवता कहता है। कुछ ही देर में वह नाग धीरे धीरे रेलवे ट्रैक से जंगल की तरफ चला जाता है। तब तक दूसरी ट्रेन उस ट्रैक पर आती है। उस व्यक्ति ने उस 10 दिन के बच्चे को ट्रक से हटाकर गोद में ले लिया। दोस्तों, ये नज़ारा वहाँ के लोगों ने और वहाँ के रेलवे अधिकारियों ने देखा तो उसे चमत्कार को देखकर हैरत में पड़ गए। दोस्तों, आपको बता दें कि एक बड़े अधिकारी ने उस बच्ची का पूरा खर्च उठा लिया और कहा, इस बच्ची का पालन पोषण मैं करूँगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें।